Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। <clears throat> आज का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा awakening of divine feminine. Divine feminine की अवेकनिंग, ठीक है। जब आपकी अवेकनिंग होती है तब आप किस प्रोसेस से गुजरते हैं, ठीक है, क्या प्रोसेस होता है आपका, ठीक है। ये इजी नहीं होता है, divine feminine की अवेकनिंग एक तरीके से इजी नहीं होती है, क्योंकि आपके ऊपर आपकी जर्नी, खुद की जो आपकी जर्नी वो तो आप बैलेंस करते ही करते हैं, अपने dm का भी जर्नी बैलेंस आप ही करते हैं, ठीक है। उनका 80 से 90% जर्नी आपके हील होने से उनकी भी जर्नी हील हो जाती है, उनकी भी अवेकनिंग जो होती है कहीं ना कहीं आपके इनर वर्क से आ जाती है। <clears throat> But क्या होता है, कुछ की लाइफ में अवेकनिंग जब होती है तो dm साथ होते हैं, और कुछ की जो अवेकनिंग होती है तो वो कहीं ना कहीं कार्मिक के थ्रू होती है, ठीक है। कार्मिक के थ्रू मतलब मेरा ये है, आपका जो dark night of the soul है वो कार्मिक के टाइम में ही स्टार्ट हो जाता है बहुत से केसेस में, और बहुत से केसेस में dm ही होते हैं तब उनका dark night of the soul, जो भी अवेकनिंग के प्रोसेस हैं वो सब आप अपने dm के आने के बाद ही आ, फेस करते हो या आपको सारे साइन और सिम्टम्स मिलते हैं। थोड़ा सा मैं अपने बारे में आपको बताऊं तो देखिए, जब मेरी अवेकनिंग आई थी, ठीक है, dark night of the soul चल रहा था, तब तक मुझे कुछ नहीं पता था जर्नी के बारे में, ठीक है। और उस टाइम मेरा हर एक एरिया बहुत ही ज़्यादा disturb, imbalance, career, health, family, friend, ठीक है, सबसे मतलब कि जो फैमिली थे उन फैमिली में बहुत सारे इशू, फ्रेंड सर्कल में भी ऐसे अपने आप नेचुरली लड़ाई झगड़ा होना, सबसे कट ऑफ होना, ज़रा ज़रा सी बात में लड़ाई झगड़े हो जाना, ठीक है, आस पड़ोस का भी माहौल बहुत ही ज़्यादा ख़राब, ठीक है। और करियर भी जो अभी तक मैं इतना प्रोग्रेस कर रही थी अपनी लाइफ में, मेरा नेम था एक तरीके से, वो सब डाउन होता चला जा रहा था। कहीं ना कहीं हेल्थ प्रॉब्लम हद से ज़्यादा, मनी प्रॉब्लम हद से ज़्यादा, बहुत मतलब हर एक एरिया मेरा डिस्टर्ब हो चुका था। कोई भी एक ऐसा एरिया नहीं था जिसको मैं आ, देख कर सेटिस्फाई होती। और मेरे मन में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन चलता रहता था कि अब तो कुछ भी नहीं है, ना ही मेरी स्टडी अच्छी है, ना ही फैमिली में कुछ अच्छा है, ना ही करियर अच्छा है, ना ही लोगों के साथ रिलेशनशिप अच्छा है, आखिर मैं क्यों इस अर्थ पर हूँ, क्या कर रही हूँ, क्या मेरी लाइफ है, बस खाना है, पीना है, सो जाना है। मतलब बहुत बुरी तरीके से हालत हो चुकी थी। अभी मुझे ये नहीं पता है कि मैं अवेकनिंग, मैं स्पिरिचुअल जर्नी में हूँ या मेरा ट्विन फ्लेम किसी से कनेक्शन है, ठीक है। ये सब चीज़ें बहुत आ, कम से कम मेरे माइंड में ये सब चीज़ें एक दो साल तक चलती रही, चलती रही। और यहाँ पर बहुत से ब्लॉकेज, वुंड्स क्रिएट होते चले गए, ठीक है।
और फैमिली में फाइट्स वगैरह, फैमिली में आर्ग्यूमेंट या फैमिली में बहुत सारे मनी को लेकर प्रॉब्लम, रिलेशनशिप जो रिलेटिव्स रिश्तेदार उनके साथ रिलेशनशिप इतने ज़्यादा ख़राब हो जाना, किसी मतलब आप सही हो, सामने वाले को आप अपने आप को सही साबित करने की कोशिश कर रहे हो तब भी आप गलत ही साबित हो रहे हो। तो ऐसी चीज़ें मेरे साथ बहुत हुई। बिल्कुल मतलब हर तरफ से एक फेलियर वाली एनर्जी आने लगी कि कुछ भी नहीं हूँ मैं, ठीक है। जहाँ जॉब के लिए अप्लाई किया कोई रिज़ल्ट अच्छा नहीं, ठीक है, रिज़ल्ट एकदम ज़ीरो, ठीक है। मनी को इतना, जो मनी की घर में बारिश होती थी वो मनी आ तो रहा था पर जा, जा ऐसे रहा था जैसे कि आए दो हैं जा चार रहे हैं, ठीक है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी और मुझे नहीं पता था कि ये जो है मेरा एक अवेकनिंग का पार्ट चल रहा है, ठीक है। तो हो सकता है बहुत से डीएफसी रेजोनेट हो कि आपका हर एक एरिया डिस्टर्ब हुआ हो, बहुत से लोगों के साथ हो सकता है मनी को लेकर बैलेंस है, ठीक है, बट फैमिली में इशू है या फैमिली आपकी अच्छी है, मनी को लेकर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट, बट आपको रिलेशनशिप को लेकर इशू हो सकता है, आपकी कार्मिक पर्सन से मैरिज हो गई हो या आप कार्मिक पर्सन से डील कर रहे हो या कार्मिक फैमिली से डील कर रहे हो या आपके पास जॉब भी है, सब कुछ है, आपको हेल्थ की प्रॉब्लम है, तो कुछ ना कुछ हो सकता है कि आपका बैलेंस एरिया हो और कुछ ऐसा भी हो सकता है कोई एरिया आपका इम्बैलेंस हो, ठीक है। तो ऐसा भी आपके साथ हो सकता है क्योंकि हर किसी की जर्नी अलग है। मैंने अपना आपको बताया कि मेरी जर्नी में मेरे साथ क्या हुआ, ठीक है। तो एक, एक होप, मतलब उस टाइम ये सब चीज़ें हो तो रही थी बट मेरे माइंड में कुछ ना कुछ पॉपअप भी पॉजिटिव होता था। वो वन परसेंट होता था, नाइन्टी नाइन परसेंट निगेटिविटी रहती थी, वन परसेंट की पॉजिटिविटी मुझे बहुत ज़्यादा एक अंदर से फेथ आता था कि नहीं अभी ऐसा हो रहा है, आगे जाकर कुछ ना कुछ ज़रूर अच्छा होगा, ठीक है। दुख के बादल हैं तो एक दिन आ, सुख का भी सूरज उगेगा ही उगेगा, ठीक है। आज दुख की बारिश है तो कभी ना कभी खुशियों की बारिश होगी ही होगी। होता है ना एक अपने आप को ही मोटिवेट करना। मैं ऐसी बातें खुद से भी करती थी और कभी-कभी बहुत ज़्यादा निगेटिव भी हो जाती थी। और कार्मिक तो देखिए, कार्मिक आपके कोई भी हो सकते हैं, मेरे कार्मिक फ्रेंड सर्कल में भी कार्मिक, ठीक है, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा हर्ट किया, ट्रिगर किया, फैमिली में भी, रिलेशनशिप जो रिलेटिव्स होते हैं उनमें भी और आस पड़ोस में भी। मतलब एक इतना अच्छा जो एक सोसाइटी में नेम फेम था एकदम से डाउन लगने लगा कि ये हो क्या रहा है।
ठीक है, ना ही किसी से लड़ाई झगड़े हैं, ना ही खुद किसी के साथ कुछ गलत किया है, तो ये हो क्यों रहा है, मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, मैंने क्या किसी का बिगाड़ा है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके साथ भी आ सकते हैं। ये सब मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आपके लिए जर्नी ईजी हो सके। आपका कई कोई स्टक एनर्जी है या आप समझ नहीं पा रहे हो या अभी आपका अवेकनिंग ही चल रहा है और चीज़ें आपके साथ ऐसी हो रही हैं, आपको लग रहा है कि जब अवेकनिंग हो गई है तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए, ऐसा भी होता है, ठीक है, वहाँ अवेयरनेस नहीं थी। तो आपको ऐसा, या तो आप उस पार्ट से निकल आए हो तो आप पीछे जाकर देखोगे तो ये चीज़ें आपसे कहीं ना कहीं रेजोनेट कुछ ना कुछ करेंगी, या आप इसी अभी पार्ट में हो, आपको अभी तक वो वीडियो नहीं आए हैं या वीडियो पॉपअप नहीं हुए हैं, then आपको ये वीडियो टाइम पे पहुंचेगा, आपको पता चल जाएगा कि यस मेरे साथ भी ऐसा कभी ना कभी कुछ हुआ था, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत होती हैं divine फेमिनाइन के साथ। एकदम से divine फेमिनाइन एक ऐसा लगता है कि एक अंधेरे रूम में बैठी है, सारे दरवाजे बंद कर दिए गए हैं उसके खुशियों के, सबको ना तो कोई समझने वाला है ना तो कोई समझाने वाला है, ठीक है। और अंदर से एकदम टूटा हुआ फील करना, एकदम डेथ को आँख से देखना, ऐसा लगता है कि अब तो डेथ हो चुकी है, एक जिंदा लाश है, ठीक है। कोई फीलिंग नहीं, कोई इमोशन नहीं, कुछ भी फील नहीं कर पाना, हैप्पीनेस को फील नहीं कर पाना, सबके साथ रहकर भी अकेला फील करना, एक घुटन, ठीक है। लॉट्स ऑफ आपको एक्सट्रीम लेवल की बहुत ही ज़्यादा एनजाइटी, डिप्रेशन, और ऐसे लोग भी आप अट्रैक्ट करोगे उस टाइम में कि आपको हेल्थ इशू है तो आपके कुछ ना कुछ आसपास के लोग या फ्रेंड सर्कल में देखोगे उसको भी हेल्थ इशू है, या आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम से गुजर रहे हो तो आपका पर्स, आपका फ्रेंड भी उस प्रॉब्लम से गुजर रहा है। मतलब लो वाइब्रेशन में इतना चले जाते हो तो आप लो वाइब्रेशन के ही लोगों को अट्रैक्ट करते हो, ठीक है। मतलब जैसे आप हो वैसे ही लोग आपको अपने आसपास नज़र आने लगते हैं। तो हो सकता है आप अब अगर आप बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम को देख रहे हो तो आपने देखा होगा आपके फ्रेंड भी बहुत ज़्यादा लाइफ में प्रॉब्लम को देख रहे हैं, चाहे वो मनी को हो, चाहे वो हेल्थ को लेकर हो, चाहे वो पेरेंट्स को लेकर हो, तो ऐसे फ्रेंड भी हो सकते हैं। क्योंकि आ, मेरा जो फ्रेंड सर्कल था, हम तीन बेस्ट फ्रेंड थे और तीनों की तीनों की लाइफ इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब थी। या तो ये मैं कहूँ कि हम तीनों की लाइफ डिस्टर्ब थी, या मैं ये समझूँ कि मैं लो वाइब्रेशन में थी इसलिए मैंने लो वाइब्रेशन के फ्रेंड अट्रैक्ट किए, ठीक है। हालाँकि अब वो दोनों अच्छे से बैलेंस हैं, मैरिज हो चुकी है, अच्छी फैमिली में है, अब मेरा उनसे रिलेशनशिप बहुत अच्छा है। बट जब मेरी अवेकनिंग आई थी तो उन दो बेस्ट फ्रेंड से भी मेरा रिश्ता इतना बुरी तरीके से ख़राब हुआ था। दस साल की रिलेशनशिप, अब तो पंद्रह साल होने जा रहे हैं, दस साल की रिलेशनशिप इतनी बुरी तरीके से टूटी दोनों से, ठीक है, इतनी बुरी तरीके से मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई।
मतलब फ्रेंड सर्कल भी मेरा एक तरीके से बिल्कुल ब्रेक हो गया। एक दूसरे के लिए किसी से कोई मतलब नहीं रखना, मतलब आप जहाँ एक दूसरे के बिना रह नहीं पाते थे, अब दस साल में दो साल, चार साल गुजर गए, आठ साल गुजर गए, कोई बात नहीं, ठीक है। फिर जब मेरी अवेकनिंग आ रही थी, ठीक है, जब मैं धीरे धीरे बैलेंस होने लगी, मेरा इन लोगों से भी रिश्ता अच्छा होने लगा। मैंने खुद ही उनको कॉल मैसेज किया, खुद से ही रियलाइज़ किया कि चलो ठीक है, सामने वाले की भी गलती थी तो कहीं ना कहीं मेरी भी गलती थी। बट एक बार कॉल किया, फिर उधर से भी रिलेशनशिप धीरे धीरे ठीक होने लगा। तो जब मेरी अवेकनिंग हो रही थी, जो मेरे बेस्ट फ्रेंड थे उनसे भी मुझे अलग किया गया। सबसे ज़्यादा जो मेरा टाइम रहता था या जो टाइम स्पेंड करती थी, फ्रेंड सर्कल जो था मेरा, वो ब्रेक किया गया, ठीक है। फैमिली में मेरी बहुत बनती थी, सबसे ज़्यादा मेरी मॉम से बनती थी, उनके साथ एकदम से पता नहीं रिलेशनशिप कैसे ख़राब होने लगा, मुझे खुद नहीं पता चला, ठीक है। पेरेंट्स से मुझे बचपन से बहुत healing मिली है, सच बताऊँ, ठीक है। मेरे मॉम डैड जो हैं, मुझे बचपन से healing मिली। कार्मिक हमेशा से मेरे डैड मॉम, मैं नहीं कहूँगी कि वो कार्मिक रहे हैं, बट आप जब कार्मिक एनर्जी अट्रैक्ट करते हो या कार्मिक एनर्जी रिलीज़ होने का टाइम आता है, आप नेचुरली देखते हो कि जो अच्छे पर्सन थे वो एकदम से कार्मिक एनर्जी में चेंज हो गए, आपके साथ बुरा बिहेव करने लगे। आखिर उनको एक टाइम बाद आपको ट्रिगर देना होता है ताकि आपकी सोल अवेकनिंग आ सके, आपकी सोल अवेकन हो सके, ठीक है। तो मेरे साथ बचपन में ऐसा था कि जो मेरे मॉम डैड हैं, ठीक है, बचपन से ही उनको देख के मुझे अपने मॉम डैड को देख के healing मिलती थी, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी। उसके बाद उन कभी भी मुझे हेल्थ इशू होता था, मैं अपने डैड मॉम के हाथ से दवाई लेके, मुझे एक अंदर से ही इंट्यूशन आता था कि मैं डैड के हाथ से दवाई लूँगी ठीक हो जाऊँगी, और यही होता था। बहुत ही पॉजिटिविटी, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव थॉट्स, ठीक है। एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप मेरा डैड के साथ, मेरी मॉम के साथ बचपन में रहा, ठीक है। बचपन मेरा बहुत खूबसूरत रहा है, मैं बता चुकी हूँ आप लोगों को, ठीक है। बट मेरी मिडिल एज बहुत जितना खूबसूरत था, उससे ज़्यादा मेरा जो मिडिल एज रहा है वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक जैसे बोलते हैं, या बहुत ही बुरी तरीके से टूटना, बिखरना, ठीक है ना। तो अवेकनिंग बहुत ईजी नहीं होती है divine फेमिनाइन की कुछ केसेस में। <clears throat> तो यहाँ पर मेरे हर किसी से रिलेशनशिप ख़राब होने लगे, इवन मेरी फैमिली में भी कोई समझने वाला नहीं, क्योंकि मैं जो फील करती थी वो सामने वाला नहीं समझ पाता था, या मैं अपने शब्दों से बयां नहीं कर पाती थी कि मैं क्या चाहती हूँ, मेरे अंदर क्या चल रहा है। बहुत ही बुरा टाइम होता है dark dark night of the soul, आप सब जानते होंगे, जो भी रियल divine फेमिनाइन है उनको बताने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है। तो अवेकनिंग से पहले का ये टाइम था, बट जब अवेकनिंग आई, मेरे पर्सन की एंट्री हुई मेरी लाइफ में, ठीक है, काउंटर पार्ट की एंट्री हुई, देन मुझे सब पता चला। उसके बाद भी, अब यहाँ पे आपको बहुत समझने की ज़रूरत है, उसके बाद भी dark night of the soul का पीरियड आता है। बहुत से लोग कहते हैं कि डार्क dm के आने के बाद dark night of the soul नहीं आता है, जो बीत गया वो बीत गया, वो कभी नहीं आएगा। नहीं, वो dark night of the soul में जो ब्लॉकेज आपने क्रिएट किए हैं, जो वुंड्स क्रिएट किए हैं, जो आपके अंदर निगेटिविटी है, वो अवेकनिंग के बाद सरफेस आती ही आती है। जैसे कोई कार्मिक पार्टनर रहा है dm के आने से पहले, ठीक है, सबका केस अलग हो सकता है कि आपके कोई कार्मिक ना हो, dm ही हो, उन्हीं से आपको वुंड्स ब्लॉकेज मिले हों, या आपके कार्मिक पेरेंट्स हों उनसे मिले हों, या आपके फ्रेंड सर्कल हो उनसे मिला हो, या आपका कोई लव रिलेशनशिप रहा हो, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लव रिलेशनशिप लंबा चला हो, ठीक है, वहाँ से आपको कोई वुंड ब्लॉकेज मिलते हैं, तो अवेकनिंग के बाद वो भी सरफेस आते हैं। बहुत से लोगों को लगता है कि वो पर्सन तो चला गया है मेरी लाइफ से, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे उससे भी कोई शिकायत नहीं है, मैंने अपने पास्ट को भी माफ़ कर दिया है, ठीक है, खुद को भी माफ़ कर, पर वो एनर्जी आपको पता चलती कि ये चीज़ तो मेरे साथ उस पर्सन के साथ हुई थी, ऐसा फील मुझे उस टाइम हुआ था, तो अब क्यों हो रहा है, मेरी तो अवेकनिंग हो चुकी है, मेरी तो अवेकनिंग आ चुकी है, तो अब तो मुझे सब अच्छा अच्छा फील होना चाहिए, क्योंकि अब तो मैं ईश्वर से जुड़ चुकी हूँ, मेरे साथ कुछ ख़राब नहीं होना चाहिए, ट्रिगर नहीं मिलना चाहिए, अब मेरे साथ क्यों ऐसा हो रहा है। तो वहीं से आपके डाउट माइंड में आना स्टार्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने की आपको ज़रूरत है। वो पर्सन तो चला गया है आपकी लाइफ से, आपने भी माफ़ कर दिया है, उसको भी कर दिया है, खुद को भी माफ़ कर दिया, इवन वो मिलता भी है तब भी आपके दिल में उसके लिए कोई निगेटिविटी नहीं है। बट कभी-कभी जब आपका पोर्टल्स या न्यू मून या फुल मून या ऐसा कोई टाइम आता है अवेकनिंग में, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा निगेटिविटी निगेटिविटी पीक पर होती है, तो वो आपका न्यू मून या फुल मून होता है। आप देखते हो वो एनर्जी सरफेस पे आ रही है और घबरा जाते हो, डर जाते हो कि ये क्या हो रहा है। आप रन करते हो, आपको रन नहीं करना है। वो एनर्जी, सॉरी, वो एनर्जी आपकी कहीं ना कहीं सोल में स्टोर है, ठीक है, वो वुंड है आपके अंदर, वो इशू है। मान लीजिए पास्ट में आपका कोई लव रिलेशनशिप रहा है, उस पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, वो एनर्जी आपने उस टाइम फील की थी, बट अवेकनिंग के बाद भी वो एनर्जी आपको फील होगी। क्यों? क्योंकि वो सप्रेस्ड हो चुकी थी आपकी सोल में, एक स्टोर एनर्जी बन चुकी थी आपके अंदर में, आपकी सोल में स्टोर हो चुकी थी। अब जैसे ही अवेकनिंग आएगी तो जो जो निगेटिविटी आपके अंदर है, जो जो वुंड्स ब्लॉकेज हैं, वो सब सरफेस पर आएंगे। इस लाइफ के भी नहीं, आपके पिछले जन्म के भी जो ब्लॉकेज होते हैं वो भी सरफेस पे आते हैं। आप मिरर ही करते हो। आपकी आज फैमिली है, आपके बच्चे हैं, आपके पेरेंट्स हैं, आपके फ्रेंड सर्कल है, आपका मनी है, आपका हेल्थ है, सब कर्मा है, ठीक है।
आपने जैसा कर्म किया है वैसा ही आपको सब कुछ मिलता है। बट जब आप एक्सेप्ट करते हो, अपनी गलती को एक्सेप्ट करते हो और अपने इनर वर्क पर फोकस करते हो, एफर्ट डालते हो, खुद को बदलते हो, डिवाइन आपको एक चांस देते हैं, उसका आप सही फ़ायदा उठाते हो, then आप देखते हो आपका हर एक एरिया धीरे धीरे बैलेंस होने लगता है अवेकनिंग के बाद। अवेकनिंग के बाद भी एकदम सब बैलेंस नहीं होता है, आपको ट्रिगर मिलते हैं, आपके टेस्ट होते हैं, आपको सोल शॉक मिलता है। वो इसलिए होता है कि जो पास्ट में आपने निगेटिविटी अपने अंदर इकट्ठी कर रखी है अपनी सोल में, तो वो टाइम टाइम पे सरफेस पर आकर रिलीज़ होती है। कुछ आपको अपने इनर वर्क से रिलीज़ करना होता है, हील करना होता है, और कुछ नेचुरली आपकी सोल से रिलीज़ हो जाता है। या जो आप नहीं कर पाते हो कि कैसे हील करना है, तो वो डिवाइन अपने तरीके से आपकी इशू ब्लॉकेज को हील करा देते हैं, है ना। तो divine feminine की लाइफ अवेकनिंग से पहले बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होती है। अवेकनिंग के बाद भी डीएफ को लगता है कि अब कुछ नहीं होगा, बट अवेकनिंग के बाद भी आप कभी-कभी dark night of the soul को फेस करते हो, ठीक है, बट उसमें आपकी अवेयरनेस होती है साथ में। जब तक अवेकनिंग नहीं थी तब तक आप अवेयरनेस में नहीं थे। अब अवेकनिंग के बाद जो जो चीज़ें आपके साथ होती हैं, आप अवेयरनेस में होते हो, आपको क्लियर विज़न आता है कि ये चीज़ मेरे साथ पास्ट में हो चुकी थी, अब मुझे इसे हील करना है, ठीक है। आपके पास फुल चॉइस होती है, आपको क्या चूज़ करना है, डिवाइन लव चूज़ करना है या आपको मटेरियल वर्ल्ड चूज़ करना है, या मटेरियल वर्ल्ड की जो चीज़ें बनी हुई हैं, शादी, बच्चे, ये चूज़ करना है। ऐसा देखिए three D world five D में ही कवर होता है। जब आप इसको सही से बैलेंस कर लेते हैं ना, आपको जिस दिन किसी चीज़ की नीड नहीं रह जाती है उस दिन आपको सब मिल जाता है। और जब तक आपको नीड रहती है, जब तक आप भागते रहते हैं, वो चीज़ आपसे रन करती रहती है। आप देखिएगा तो divine feminine के ऊपर दो लोगों का वर्क होता है, खुद का, एक dm का। और इवन मैं सच बताऊं तो डीएफ अपने आप को हील नहीं करती है, अपने आप को, अपने साथ साथ अपने dm को, अपनी फैमिली को, अपने आसपास की जो भी निगेटिविटी है सब हील हो जाती है जब डीएफ हील होने लगती हैं। आप अपने घर में चेंजेस को देखते हैं, अपनी पर्सनल लाइफ में चेंजेस देखते हैं, अपनी हेल्थ में चेंजेस देखते हैं, अपनी पर्सनैलिटी में चेंजेस देखते हैं, अपने dm की लाइफ में चेंजेस देखते हैं, ठीक है। तो आपको लगता है कि ये बहुत पेनफुल जर्नी है और हर किसी को लगता है, ठीक है, मुझे भी लगा था एक टाइम, एक गिव अप वाली एनर्जी कि ये क्या हो रहा है।
बट यकीन मानिए, जैसे ही आप गिव अप करने की कोशिश करते हो, डिवाइन कोई ना कोई मैसेज आपके आगे ला कर रख देंगे, कोई ना कोई ड्रीम आपके आगे ला कर रख देंगे, कोई ना कोई विज़न आ जाए, कुछ ना कुछ क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। आप फिर से गिर के खड़े हो जाओगे कि नहीं, मुझे कंप्लीट करनी है अपनी जर्नी, मुझे इनर वर्क करना है। मतलब एक अपने आप ही फेथ, अपने आप ही विश्वास अंदर आने लगता है, क्योंकि डिवाइन आपको ज़्यादा देर तक परेशान नहीं करते हैं। उनको पता है आप कितना झेल सकते हो, कितना बर्दाश्त कर सकते हो। इसीलिए आपने ब्लॉकेज भी देखे होंगे कभी-कभी। डिवाइन जब आप मेंटली बहुत ज़्यादा वीक होते हो तो इतने बड़े ब्लॉकेज सरफेस पर नहीं आते हैं, बट जब आप मेंटली बैलेंस होने लगते हो तो बड़े-बड़े ब्लॉकेज आपके आने लगते हैं, ठीक है। जैसे एक बच्चा होता है, पहले माँ उसे पकड़ के उसके आसपास रह के उसको चलाने की कोशिश करती, फिर धीरे-धीरे पीछे हटती है कि वो बच्चा अपने आप अब कोशिश करे चलने की। तो ऐसे जब तक आपके ब्लॉकेज या इशू जो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं उसमें आपको पूरी गाइडेंस दी जाती है, सपोर्ट मिलता है। फिर धीरे-धीरे, ऐसा नहीं है नज़र नहीं है ईश्वर की, ईश्वर की नज़र हमेशा आपके ऊपर है। आपको देखा जाता है अब आप कितने स्ट्रांग हो चुके हो, कितना अपने आप को बदल चुके हो, ठीक है। अगर किसी तरीके का ट्रिगर है तो आप बर्दाश्त कर सकते तो डीएफ की लाइफ को अगर मैं कुछ शब्दों में बताऊं तो एक कमल जो होता है कीचड़ में खिलता है। तो डीएफ भी, मैं डीएफ को यही एग्जाम्पल देने चाहूँगी कि आप एक कमल हो। अभी आपको कीचड़ नज़र आ रही है अपने आसपास, अपनी लाइफ एक कीचड़ लग रही है, बट जब आप खुद पे वर्क करते हो, इनर वर्क करते हो, healing करते हो, एफर्ट डालते हो, ये कमल ही सबको नज़र आता है, आसपास की कीचड़ किसी को नज़र नहीं आती है। समझ रहे हैं ना? तो आप एक कमल हो, आपको कीचड़ में भी एक सुंदरता दी गई है, ठीक है। आपके आसपास कितनी भी निगेटिविटी हो, कुछ भी प्रॉब्लम्स हो, और जब divine feminine अवेकन्ड हो जाती है तब लाइफ पूरी ट्रांसफॉर्म हो जाती है डीएफ की, ठीक है। आपका एक और जो होता है वो बिल्कुल अलग ही होता है। फिर आप खुद को नहीं, दूसरों को भी हील करते हो, दूसरों को भी मोटिवेट करते हो। इवन अपनी फैमिली में भी कोई प्रॉब्लम होती है, आप उससे भागते नहीं हो, डरते नहीं हो, फेस करते हो, ठीक है। dm भी ट्रिगर नहीं कर पाते हैं, dm भी सोच में पड़ जाते हैं कि ये कौन है, ये क्या लड़की है, ठीक है। तो वो चीज़ अलग है। मैंने यहाँ divine feminine की अवेकनिंग की बात की है कि बहुत सी डीएफ घबरा जाती हैं, गिव अप करने की कोशिश करती है। नहीं, गिव अप नहीं करना है। डिवाइन का सपोर्ट, यूनिवर्स सपोर्ट आपको कर रहे हैं। आप बस इनर वर्क कीजिए, healing कीजिए। आप जो खो रहे हैं उससे ज़्यादा आपको ईश्वर देगा, और जो खोएंगे वो आपको पता भी नहीं रहेगा कि आपने क्या खोया है, क्योंकि ईश्वर आपको वो दे देता है जिसके आगे जो चीज़ खोई है उसका कोई मोल नहीं रह जाता है। आपको अनमोल चीज़ें मिलने लगती हैं, ठीक है। आप ही अनमोल हो, आपका कोई मोल नहीं है। You are diamond, ठीक है, you are angel. तो जिसकी नज़र आप पे पड़ती है बस सोचता ही है कि कौन हो आप।
ऐसा नहीं है इंसान से आप कुछ और बन जाएंगे, बट आपकी चेंज आपको ही बता देगा कि आप चेंज हो चुके हो पहले से। इतना स्ट्रांग हो जाते हो mentally, emotionally, physically, spiritually, financially, ठीक है। किसी पे डिपेंड नहीं रहते हो खुशियों के लिए। dm पे तो आपका राइट है, आप वेट करना चाहते हैं वेट करते हैं, ठीक है। आप जो dm के साथ कनेक्शन है और dm का जो आपके साथ कनेक्शन है, इस अर्थ पे किसी के साथ नहीं हो सकता। ये आपका सोल कनेक्शन है, ठीक है। तो डीएफ की अवेकनिंग इजी नहीं होती है, ठीक है, बट जैसे जैसे आप स्टेप लेते हो जर्नी में आगे बढ़ते जाते हो, आपकी जर्नी इजी होती चली जाती है। अवेकनिंग के बाद हर एक स्टेप आपको इजी लगने लगता है। शुरू के स्टेप आपको थोड़े टफ लग सकते हैं, ठीक है, टफ टास्क लगते हैं, बट जब आप आगे बढ़ते चले जाते हो आपको चैलेंजेस भी बहुत ही इजी लगने लगते हैं। आप रिस्क लेना स्टार्ट कर देते हो, आपको एक्शन लेना स्टार्ट कर देते हो, आपको चीज़ें, ठीक है, आपको, आप हाईली इंट्यूटिव हो जाते हो, आपको अपना फ्यूचर भी क्लियर दिखता है, या आप जो चाहते हो वो अचीव करने लगते हो, चीज़ें मैनिफेस्ट होना स्टार्ट हो जाती हैं। तब होता है जब हाईली बैलेंस्ड हो जाते हो आप, फुल्ली अवेकन्ड हो जाते हो, ठीक है। और इस स्टेज पे आने के बाद आपको नीड नहीं रहती है किसी भी चीज़ की। खुश, इनर पीस, मेंटल पीस आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, जो कि मैं बार-बार कहती हूँ, क्योंकि आपने वो फेज़ देखा है जहाँ आपके पास ना तो इनर पीस था ना ही मेंटल पीस था। लोगों के होने के बाद भी आप अकेला फील करते थे। अब आपके पास कोई नहीं है तब भी आप अकेला फील नहीं करते हो। अपनी ही कंपनी इंजॉय करते हो, अपने आप को ही लव करते हो, अपने आप को अप्रिशिएट करते हो, एडमायर करते हो। आप लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा स्पेशल हो, ठीक है। तो ये आपके इनर वर्क का ही कमाल होता है और ये चीज़ें आपको जर्नी में बहुत आगे जाकर देखने को मिलती हैं, एक दिन में नहीं देखने को मिलती हैं। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आप लोग अपने इनर वर्क पे फोकस करें और डिवाइन को सरेंडर करें, अपनी जर्नी को, अपने रिलेशनशिप को, फिर देखिए क्या होता है आपके लाइफ में। तो घबराना नहीं है, आपको डरना नहीं है, बस बढ़ते चले जाना है जर्नी में। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूँगी।